इस वीडियो में हम जानेंगे कि oppo के मोबाइल में data on होने पर भी net nahin chal raha hai तो उसे कैसे ठीक किया जाता है। तो अगर आपके oppo के मोबाइल में यहाँ पर आपके मोबाइल का जो डाटा है वो ऑन है, फिर भी आपके मोबाइल में net nahin chal raha hai, आपके मोबाइल में यूट्यूब नहीं चल रहा है, फेसबुक नहीं चल रहा है, तो उसे आप कैसे ठीक कर सकते हैं। तो oppo के मोबाइल में data on होने पर भी net nahin चलने पर आपको दो तीन सेटिंग को फॉलो करना है। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल का जो स्लाइडर है ऊपर से नीचे की ओर लाना है और नीचे की ओर लाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एयरप्लेन मोड का या फ्लाइट मोड का। तो आपको फ्लाइट मोड या एयरप्लेन मोड को एक बार क्लिक करके ऑन कर देना है और ऑन करने के बाद आपको फिर से उसे ऑफ कर देना है। एयरप्लेन मोड को ऑन ऑफ करने से आपका नेटवर्क जो है रिफ्रेश होगा और जिससे आपके मोबाइल का जो डाटा है, net है, चलने लगेगा। अगर इतना करने के बाद भी आपके मोबाइल का जो इंटरनेट है नहीं चल रहा है तो आपको अपने मोबाइल के सेटिंग्स में आना है और सेटिंग में आने के बाद यहाँ पर आपको SIM card and mobile data मिलेगा, तो आपको SIM card and mobile data पर क्लिक करना है और यहाँ पर आने के बाद आपको मोबाइल डाटा नीचे में मिलेगा, तो आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको यह चेक कर लेना है कि यहाँ पर कौन सा सिम सेलेक्ट है। कई बार होता यह है कि हमारे मोबाइल में दो सिम होता है और जिस सिम में रिचार्ज होता है, जिस सिम में डाटा रिचार्ज होता है, वह सिम यहाँ पर सेलेक्ट नहीं होता है, बल्कि दूसरा सिम सेलेक्ट रहता है, जिसके कारण से हमारे मोबाइल में data on होने पर भी net nahin चलता है। तो यहाँ पर आपको उस सिम को सेलेक्ट कर लेना है जिस सिम में आपका डाटा रिचार्ज है। तो यहाँ पर मेरा सिम टू में है, तो हम सिम टू को सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ से स्विच पर क्लिक करते हैं। इतना सेटिंग करना है और यहाँ से आपको बैक होना है। बैक होने के बाद आप, आप अपने मोबाइल में net चला कर देख लीजिए कि आपका net nahin chal raha hai. अगर इतना भी करने के बाद भी आपके मोबाइल में net nahin chal raha hai तो आपको यहाँ पर आपका जो सिम है, जिस सिम में रिचार्ज है, ऊपर सिम वन सिम टू है, तो आपको जिस सिम में डाटा रिचार्ज है उस सिम पर क्लिक करना है। तो यहाँ से हम सिम टू पर क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको डाटा रोमिंग मिलेगा, तो इसे ऑन कर देना है और यहाँ पर आपको वोल्टी कॉल जो है इसे भी आपको ऑन रखना है और नीचे आपको प्रेफरेंस नेटवर्क टाइप मिलेगा, तो आपको प्रेफरेंस नेटवर्क टाइप पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको four G, three G, two G auto पर सेलेक्ट रखना है। तो इतना कुछ करके देख लीजिए और इतना कुछ करने के बाद आपके मोबाइल का जो डाटा है इंटरनेट चलने लगेगा। अगर इतना कुछ करने के बाद भी आपके मोबाइल में इंटरनेट नहीं चल रहा है तो आपको अपने मोबाइल को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है, एक बार बंद करके फिर से चालू कर लेना है। उसके बाद आपके मोबाइल का जो डाटा है वो चलने लगेगा।